Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं Techie Praveen. और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Cypress के बारे में कि एग्जैक्टली Cypress क्या होता है और किस तरीके से वो वर्क करता है, उसका आर्किटेक्चर क्या है। So basically what is Cypress? Cypress is a test automation tool. So basically एक टेस्ट ऑटोमेशन टूल है जो किसी भी चीज़ को ऑटोमेट कर सकता है अगर वो ब्राउज़र पे चल रहा है। तो जो भी चीज़ें आपकी ब्राउज़र पे चलेंगी, यानी कि ब्राउज़र बेस्ड आपकी जो एप्लीकेशन हैं उनको ये ऑटोमेट करता है। Cypress जो है वो नोड जीएस पे बना हुआ है, तो इसीलिए ये javascript पे चलता है, javascript और टाइप स्क्रिप्ट पे। टाइप स्क्रिप्ट जो है वो सुपर स्क्रिप्ट है आपकी javascript की, यानी कि javascript का ही एक पार्ट है। अगर हम बात करें ब्राउज़र सपोर्ट की, तो एक क्रोम, एज, इलेक्ट्रॉन, फायरफॉक्स, ब्रेव और सफारी वेबकिट के थ्रू इस्तेमाल कर सकते हैं। सफारी के लिए अभी ये एक्सपेरिमेंटल है, तो कम्प्लीटली आप इस पर यूज़ नहीं कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट Cypress मौका फ्रेमवर्क इस्तेमाल करता है और एसर्शन के लिए ये चाय इस्तेमाल करता है। तो बेसिकली इनके इसके सिंटैक्स जो है हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। अगर हम बात करें इसके डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र के लिए, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो इसका डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र है। यानी अगर आप Cypress पे कोई टेस्ट केस रन कर रहे हैं और आपने कोई ब्राउज़र नहीं दिया हुआ है, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट इलेक्ट्रॉन ब्राउज़र पे ही चलेगा। अब बात करते हैं Cypress का आर्किटेक्चर। Cypress एग्जैक्टली काम किस तरह करता है। सो, यहाँ पर देखें स्क्रीन पर, तो हमारे सामने ब्राउज़र है। सो बेसिकली आपका जो सेलेनियम होता है उसको वो ब्राउज़र से इंटरेक्ट करता है बाय यूजिंग एक्सटर्नल लाइब्रेरीज। आपने देखा होगा तो सेलेनियम पे आप एग्जैक्टली यहाँ पर ड्राइवर देते हैं, या क्रोम ड्राइवर या फायरफॉक्स ड्राइवर, तब जाके वो इंटरेक्ट करता है। लेकिन Cypress जो है वो एग्जैक्टली ब्राउज़र के अंदर ही चलता है, इसलिए उसको कोई एक्सटर्नल लाइब्रेरीज की ज़रूरत नहीं होती है, इसीलिए ये सेलेनियम से फास्ट चलता है। इसके अंदर फिर आपको एक नोड प्रोसेसर क्रिएट होता है। जब भी आप Cypress रन करते हैं तो नोड प्रोसेसर एक प्रोसेस क्रिएट होता है, जिसके अंदर की जो प्रॉक्सी होती है वो आपकी Cypress से कनेक्ट होती है by using a web socket. और आपका जो Cypress है वो नेटवर्क कॉल्स को भी आपके टैकल करता है, वो बेसिकली नेटवर्क कॉल्स को भी ऑल्टरेट करता है। तो आपका जो Cypress है वो बेसिकली बैक एंड और फ्रंट एंड दोनों तरह से एप्लीकेशन को एंड टू एंड टेस्ट करता है और टॉप से लेके बॉटम तक उसको कंट्रोल करता है, जिस वजह से आपके पास एक वाइड वैरायटी ऑफ आपके कलेक्शन मिल जाती है आपको चीज़ों को टेस्ट करने में, चीज़ों को रियल टाइम यूज़ करने के। तो Cypress के थ्रू आप एप्लीकेशन के और ब्राउज़र के जो local storage, network calls, DOM, windows, सब चीज़ों पे आप एक कंप्लीट एक आप पकड़ बना लेते हैं। आप कंप्लीटली रियल टाइम पे चीज़ों को टेस्ट करते हैं, क्योंकि जो Cypress है वो फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों तरीके से आपको एक सुविधा प्रोवाइड करता है, जिसके थ्रू आप चीज़ों को ईजिली टैकल कर पाते हैं। और Cypress के थ्रू आप वेब ऑटोमेशन और एपीआई ऑटोमेशन दोनों कर सकते हैं। आप चाहें तो एक ही फ्रेमवर्क के अंदर आप अपने यूआई और एपीआई दोनों को क्रिएट कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मुझे बेहद खुशी होगी आपकी हेल्प करने में। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। Thank you, thanks a lot.
Thank you नहीं।